आज हम नया टॉपिक देखेंगे देट इस सेंटर आफ ग्रिविटी सेंटर आफ ग्रिविटी क्या होती है तो देखें सेंटर आफ ग्रिविटी को अगर हम डिफाइन करें तो हम कह सकते हैं इस बॉड़ी का जो मास है हमको इस बॉड़ी की सेंटर आफ ग्रिविटी फाइंड आउट करना है यह जो बॉड़ी है छोटे छोटे एलिमेंटरी मास की बनी हुई है यह आपका M2 मास यह आपका M3 मास इसी तरह यहाँ पे M4 मास M5 मास M6 मास होगा आप सारे M1, M2, M3, M4, M5, M6 को एड़ कर देंगे तो टोटल मास M के जित्ता आ जाएगा इसके हर एक एलिमेंटरी मास पे एक वेट एक्ट करेगा ड्यू टू ग्रिविटेशनल फोर्स और कैसा एड़ करेगा वर्टिकली डाउनवर्ड यह रहेगा आपका M1G इस वाले एलिमेंटरी मास पे भी एक वेट एक्ट करेगा ड्यू टू ग्रिविटेशनल फोर्स कितना करेगा M2G इस वाले मास पे भी एक वेट एक्ट करेगा वर्टिकली डाउनवर्ड द्यू टू ग्रिविटेशनल फोर्स जाट इस M3G इसी तरीके से M4G, M5G, M6G vertically downward act करेगा और ये सब मिलके क्या बनाएंगे एक parallel force system बनाएंगे इस parallel force system का जो भी resultant होगा वो जिस point पे act करेगा that point is known as CG or center of gravity तो इस parallel force system का resultant इस point पे act कर रहा है तो इस point को हम बोलेंगे CG or center of gravity हमें क्या करना है हमको इस CG का distance निकालना है कहां से निकालना है इस वाले x y axis से हमको निकालना है तो CG का जो distance है यहां से यह मैंने लिया है x bar हमें x bar की value निकालना है तो अगर हमें x bar निकालना है तो reference line हमें क्या लेना पड़ेगा y axis हमारी reference line रहा करेगी यहाँ पे जो M1 मास है इसका जो distance है यहाँ से this is X1 M2 मास का जो distance Y-axis से that is X2 M3 मास का जो distance Y-axis से है that is X3 हमें यहाँ पे X-bar निकालना है X-bar इस CG का distance Y-axis से है अगर हम ध्यान से देखें तो जो CG का distance Y-axis से आता है वही इस resultant की विदूरी Y-axis से आएगी अगर हमने resultant की दूरी Y-axis से निकाल लिया तो CG का distance आपको Y-axis से पता चल जाएगा X-bar की value आपको पता चल जाएगी अगर आपको resultant की दूरी निकालना है resultant की अगर position निकालना है तो उसके लिए variance theorem है variance theorem या law of moment कहता है the algebraic sum of the moment of all the forces about any point or line is equal to the moment of their resultant about the same point or line variance theorem बोलता है कि इस resultant का moment इस line के about किसके बराबर होगा इस वाले force का moment इस Y-axis के about प्लस इस वाले force का moment इस Y-axis के about प्लस इस वाले force का moment इस Y-axis के about हम moment जानते हैं it is product of force and the perpendicular distance तो दिखिए मैंने resultant का moment Y-axis के about लिखा that is M-G-X-bar जो की equal to होगा M1-G-X1 प्लस M2-G-X2 प्लस M3-G-X3 के जित्ता होगा तो यहाँ पे G आपके दोनों साइट्स के कड़ जाएंगे और आपको X-bar की value मिल जाएगी X-bar आपको मिलेगा M1-X1 प्लस M2-X2 प्लस M3-X3 अपन capital M यहाँ पे capital M को हम क्या लिख सकते हैं इसको हम M1-M2-M3 लिख सकते हैं तो उपर हम कितना भी लिख सकते हैं M1-X1-M2-X2-M3-X3-M4-X4-M5-X5 divided by M1-M2-M3-M4-M5 इस तरीके से हम आगे इसको लिख सकते हैं अब इसको हम और क्या लिख सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं integration of X-DM upon capital M अभी आपने क्या निकाला आपने इस CG का distance Y-axis से निकाला अगर आपको इस CG का distance X-axis से निकालना है इसको मैं थोड़ा मिटाता हूँ अगर हमें CG का distance X-axis से निकालना है तो हमें क्या निकालना है हमें Y-bar की value निकालना है जिसे आपने X-bar यहाँ पे निकाला है ठीके X-bar का आपने यह वाला formula डिराइफ किया उसी तरह जब हम Y-bar का formula डिराइफ करते हैं तो Y-bar equal to M1 Y1 plus M2 Y2 plus M3 Y3 upon capital M आ जाता है capital M को हम क्या लिख सकते हैं that is M1 plus M2 plus M3 बगे इस equation को और हम क्या लिख सकते हैं हम इसको लिख सकते हैं integration of Y-DM upon capital M तो आपने देखा अगर body का आपको mass दिया हुआ है तो उसकी हम center of gravity की दूरी X और Y-axis से किस तरीके से निकालते हैं आप इतना ध्यान रखिएगा अगर हम CG का distance Y-axis से निकालेंगे तो हमें X-bar निकालना है अगर X-bar निकालना है तो reference line क्या लेना है Y-axis अगर Y-bar निकालना है तो reference line क्या लेना है X-axis अभी तो आपको इस वाले problem में mass दिया हुआ था तो आपने इसकी center of gravity निकाल ले अगर आपको mass न देखके ये volume देदेगा तब हम center of gravity के लिए ये formula यूज करेंगे जिसा mass का था mass की जगा हमने क्या लिख दिया volume लिख दिया तो X-bar का formula बन जाएगा V1 X1 प्लस V2 X2 प्लस V3 X3 अपन V1 प्लस V2 प्लस V3 इसी तरह Y-bar का जाएगा अगर ये mass और volume न देखे density दिया रहेगा तो हम अपना center of gravity इस तरीके से निकालेंगे यहाँ पर अपने mass की जगा क्या ले लिया density ले लिया अगर density न देखे length अगर दिया रहेगा और अगर हमको center of gravity निकालना रहेगा तो हम mass की जगा length ले ले लेंगे और हमारा center of gravity निकल जाएगा हो सकता है length न देखे figure में आपको उसका area दे तो हम उसकी center of gravity किस तरीके से निकालेंगे अगर area दिया है तो center of gravity निकालने के लिए हम formula यूज़ करेंगे x bar is equal to a1 x1 plus a2 x2 plus a3 x3 upon a1 plus a2 plus a3 इसी तरह y bar का formula यूज़ कर लेंगे तो जो चीज़ आपको दिया रहेगा उसको आपको यूज़ करना है center of gravity निकालने के लिए दिखी जब हम area area का center of gravity निकालते है area की जो center of gravity निकल के आती है उसको हम बोलते है centroid जो plane figure रहता है plane figure क्या रहता है जिसका mass नहीं होता है जिसका खाली area होता है उसकी जब हम center of gravity निकालते है तो उसको हम बोलते है centroid centroid is the geometrical center of a given figure centroid is the geometrical center of a given figure तो इस तरीके से हम ये formula का use करके हम given body का centroid या center of gravity निकाल लेंगे अब हम इसको example से समझते हैं